हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं New Zealand versus Bangladesh women के बीच में, ये सॉरी जो सेकंड टी ट्वेंटी खेला जाएगा इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो देखेंगे तो खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, क्योंकि आपको प्रॉपर इन्फो और डिटेल यहाँ पे दे दी जाएगी हर एक प्लेयर के बारे में। तो बस आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, कहीं पे भी मिस नहीं करना है। ये मैच खेला जाएगा यूनिवर्सिटी ओवल दुनेदिन के ग्राउंड पे। दोस्तों एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आता है, आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो कि आपकी फैंटेसी विनिंग टीम के लिए काफ़ी अहम रोल प्ले कर सकता है, तो वो सारी चीज़ें हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करते हैं बिल्कुल फ्री में। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो आपका हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। दोस्तों बात करें इस पिच की तो वुमेंस के यहाँ पे पाँच मुकाबले खेले गए हैं, ओडीआई के स्टैटिस्टिक्स हैं, ठीक है। तो वुमेंस के जो मुकाबले यहाँ पे खेले गए हैं अगर आप देखेंगे तो <clears throat> जो पाँच पाँच मुकाबलों में से दो मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम, तीन मुकाबले सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। 197 का एवरेज स्कोर रहा है। ये ओडीआई की बात हम कर रहे हैं। टी ट्वेंटी के डोमेस्टिक मुकाबले यहाँ पे खेले गए हैं। अगर आप देखेंगे मेंस के तो 19 मुकाबलों में 169 का एवरेज स्कोर रहा है अभी तक का। अगर हम बात करें तो वुमेंस के यहाँ पे सुपर स्मैश के मुकाबले खेले गए थे टी ट्वेंटी के, वहाँ पे अगर आप एवरेज स्कोर देखेंगे तो यहाँ पे 135, एक सौ उनतालीस, यहाँ पे 111, 115 का स्कोरिंग हुआ। एंड यहाँ पे देखेंगे तो 143 और 114, यानी कि कुल मिला के ओवरऑल डिसेंट स्कोरिंग ही हुआ है, आप इसे डिसेंट स्कोरिंग कह सकते हैं। पेसर्स और स्पिनर्स की बात करें तो 14 विकेट पेस स्पिनर्स ने तो 12 विकेट पेसर्स ने लिए। अब मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि देखो वुमेंस के मैच में पिच रिपोर्ट पे उतना डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। उसका रीज़न है कुछ एक पॉइंट्स है कि कुछ एक प्लेयर्स ही हैं जो रिपीटेडली परफॉर्म करते हैं overall most of the matches में। दूसरा पॉइंट कि यहाँ पे चाहे स्पिनर हो चाहे पेसर हो, अगर वो विकेट टेकिंग नेचर का है तो मोस्ट ऑफ द गेम्स में वो विकेट लेगा ही लेगा। दूसरी तीसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहाँ पे मोस्ट ऑफ द गेम्स जो होते हैं वो एक डिसेंट स्कोरिंग होता है, यानी ओवरऑल बैलेंसिंग मैच। वहाँ पे जो है आपको 120 से 140 के बीच में स्कोरिंग देखने मिलेगा, जैसे अभी रिसेंट के तीन मैचेस हमने देखे प्रीवियसली वुमेन्स सुपर स्मैश के। तो ये चीज़ है जो मोस्ट कॉमन चीज़ है जो वुमेन्स के मैच में होता है, इसलिए पिच रिपोर्ट उतना रिलाय नहीं करता है। बट फिर भी अगर आपको देखना है तो मैंने आपको स्टैटिकल व्यू दिखा दिया है, आप उसके अकॉर्डिंग देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा हेड टू हेड की बात करें, दो मुकाबले खेले गए, दोनों मुकाबले जो है अभी तक न्यूजीलैंड ने जीते हैं। देखो एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप कोई ऐसा फैंटेसी वेबसाइट ढूंढ रहे हैं जहाँ पे आपको डेली फ्री में खेलने का मौका मिले तो वो Twelfth Man ऐप है। यहाँ पे आपको फ्री में गिव अवे मिलता है, लोएस्ट एंट्री फीस है जो लॉन्ग टर्म तक बेनिफिट देगा, इंस्टेंट विड्रॉल का फीचर है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको थ्री हंड्रेड परसेंट का फ्लैट बोनस डिपॉजिट ऑफर भी चल रहा है। आप ये इनमें से कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करेंगे तो आपको इसके नीचे जो बोनस मेंशन है वो मिल जाएगा और अप टू स्मॉल लीग में ट्वेंटी परसेंट तक बोनस यूजेबल आपका रहता है, यानी स्मॉल लीग में आप ट्वेंटी परसेंट तक बोनस यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ एक स्पेसिफाइड लीड लीग होता है जिसमें आप यूज़ कर सकते हैं, तो बोनस आपका व्यर्थ नहीं जाएगा।
और ये सबसे ज़्यादा है अभी तक जितने भी आपने फैंटेसी आप देखे होंगे ट्वेंटी परसेंट तक किसी में नहीं होता होगा बोनस यूज़ स्मॉल लीग्स में। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप साइन अप करना चाहते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, साइन अप कर सकते हैं Twelfth Man ऐप पर। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल की बात करें तो न्यूजीलैंड वुमेंस की बात करें तो यहाँ पे आप इनका देख सकते हो, और बांग्लादेश वुमेंस की बात करें तो इनका यहाँ पे आप देख सकते हो। हर एक प्लेयर का कौन किस टाइप का प्लेयर है, राइट हैंडर है, लेफ्ट हैंडर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, राइट आर्म मीडियम है, राइट आर्म फास्ट मीडियम है, सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, अब बांग्लादेश के playing eleven with recent score बात करें, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है एम खातून, निगारा सुल्तान, रोमाना अहमद, सलमा खातून और नाहिदा अख्तर। बट जहानारा आलम ने लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, रोमाना अहमद फ्लॉप हुई थी। तो इस तरीके से आप देख सकते हो इनके जो प्रॉपर गेंदबाज हैं वो कौन कौन है। देखो जहानारा आलम, सलमा खातून, नाहिदा अख्तर, एस मेघना, और ये लोग मतलब आपको मोस्ट ऑफ द गेम्स में अच्छे खासे ओवर करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में रितु मोनी ने पूरे चार ओवर किए, बट इनका ओवर कंफर्म नहीं रहता है। फ़हीमा खातून और रुमाना अहमद ये लोग आपस में शेयर कर सकते हैं। अगर इनमें से किसी का दिन खराब रहा, ये जो चार मेन गेंदबाज है, तो हो सकता है आपको इनमें से कोई और अच्छा खासा ओवर करता हुआ दिख जाए, बट दिन खराब होने के बाद। अगर इनके ओपन बॉलर की बात करें तो जहानारा आलम, सलमा खातून, नाहिदा अख्तर और डेथ में रुमाना अहमद, जहानारा आलम, रितु मोनी। बट देखो रुमाना अहमद के अलावा सलमा खातून और नाहिदा अख्तर भी डेथ में आ सकते हैं। वुमेंस के वैसे तो कंफर्म नहीं रहते, ये लास्ट मैच के हैं, बट ये लोग भी डेथ में आते हैं, ध्यान रखना। अब इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, जो अच्छा स्टैट्स रखता है, जो इनकी टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्टैट्स वाइज, उसको मैंने ऐसे येलो कलर से मेंशन कर दिया। जैसे निगारा सुल्तान है, यहाँ पे मुर्शिदा खातून है, यहाँ पे रुमाना अहमद है और यहाँ पे नाहिदा अख्तर और सलमा खातून। आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो वीडियो पॉज करके। अदरवाइज जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे स्टैट्स वाइज भी डिस्कशन करेंगे और प्लेयर का कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में बेटर रहेगा वो भी चीज़ डिस्कशन डिस्कशन करेंगे। न्यूजीलैंड प्लेइंग इलेवन की बात करें, इनका विद इंपॉर्टेंट प्लेयर्स और रिसेंट स्कोर, तो देखो Sophie Devine, Suzie Bates, Amelia Kerr, ऊपर से ये तीन, नीचे से हेले जॉनसन और जो है एफ जोनस, ये लोग इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बट सामने चूंकि थोड़ी वीक टीम है तो जेस केर और ली ताहू भी इंपॉर्टेंट हो सकती है, प्लस मैडी ग्रीन अगर फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो इनकी टीम ठीक है। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आप देख तक देख सकते हो, ली ताहू ने चार विकेट लिए, हेले जॉनसन ने तीन विकेट, जेस केर जीरो विकेट और एफ जोनस दो विकेट। अब इनकी टीम से जो पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं वो ये चारों हैं, दत्त में कंफर्म नहीं रहता है, बट देखो जनरली इनकी टीम से जेस केर, हेले जेंसन हो गई, Sophie Devine, Amelia Kerr, Jess Kerr, ये चार पांच गेंदबाज है जो दत्त में आते हैं। अब इनके भी दत्त के बॉलर कंफर्म नहीं रहते हैं, बट जो आते हैं मैंने उनको आपको नाम बता दिया है, वैसे कोई भी आ सकता है। अब इनकी टीम से जो चार चार ओवर की बॉलिंग डाल सकता है वो कौन कौन है, F Jonas, Jess Kerr, Hayley Jensen और अमीलिया केर, ये चारों के आपको दिख सकते हैं अच्छे खासे ओवर। ली ताहू और सोफी डिवाइन शेयर कर सकते हैं। लास्ट मैच में ली ताहू ने बहुत बेहतरीन गेंदबाजी की थी, जिसकी बदौलत इनको चार ओवर पूरे मिले थे। बट आप इनके प्रीवियस मैचेस उठा के देखिए, रिसेंट के मैचेस में इन्होंने पूरे चार ओवर की गेंदबाजी कभी की नहीं और उतनी विकेट टेकिंग नेचर की नहीं थी, लेकिन सामने कमजोर टीम थी, इन्होंने विकेट्स भी लिया, पूरे चार ओवर भी डाले, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, यहाँ से सूजी बेट्स का स्टैट्स अच्छा है, यहाँ पे अमीलिया केर, सोफी डिवाइन, यहाँ पे जेस केर, हेले जेंसन, ई कार्सन और एफ जोनस, इन लोगों का स्टैट्स अच्छा है। अगर आप अब देखना चाहें तो देख सकते हैं हर एक प्लेयर का वीडियो पॉज करके। इसके अलावा दोनों ही टीम का हेड टू हेड स्टैट्स देख लेते हैं, जब दोनों टीमें आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती है तो किस टाइप का परफॉर्मेंस है। न्यूजीलैंड की तरफ से सोफी डिवाइन 29 का एवरेज है, सूजी बेट्स 28 का एवरेज है, अमीलिया केर 27 का एवरेज है। बांग्लादेश की तरफ से सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। अगर हम बॉलिंग से बात करें तो न्यूजीलैंड की तरफ से हेले जेंसन और ली ताहू और एफ जोनस का रिकॉर्ड अच्छा है। बाकी बांग्लादेश की तरफ से रितु मोनी, सलमा खातून और रुमाना अहमद का रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है। अब इसके अलावा दोस्तों हम लोग चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ, देखेंगे कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में हमारे लिए बेहतर रहेगा और क्यों रहेगा। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको निगारा सुल्तानी उठाना है, क्योंकि देखो ज़्यादातर मोस्ट प्रोबेबली यही अच्छा परफॉर्मेंस देने के चांसेस रखेंगी, बिकॉज बेटर बैटर है निगारा सुल्तान सॉरी एम एम मैकफेडन से, और ये टॉप ऑर्डर की भी बल्लेबाज है, कप्तान भी है, विकेट कीपिंग भी करेंगी, बैटिंग और विकेट कीपिंग दोनों से चांसेस देंगी परफॉर्मेंस करने के। बाकी मैकफेडन काफ़ी नीचे आती है, अगर आपको लगता है कि निगारा सुल्तान लास्ट मैच की तरह जल्दी आउट होंगी तो फिर आप मैकफेडन को लेके जा सकते हो, क्योंकि बांग्लादेश की तरफ से विकेट गिरने के ज़्यादा चांसेस हैं एंड उस सिचुएशन में मैकफेडन को आपको देखने मिलेगा कि कैचिंग और स्टंपिंग के पॉइंट्स ज़्यादा मिल सकते हैं। बट मैंने एज अ बैटर भी देखा है और बांग्लादेश के मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स हमें जो है इनके ऑलराउंडर्स में से निकालने जो कि दो तरफ से पॉइंट देने की चॉइसेस रखेंगे, तो उसमें से निगारा सुल्तान आती हैं। उसके बाद बैटिंग सेक्शन से देखो एक तो दो प्लेयर आपको मस्ट पिक रहेंगे, सूजी बेट्स और मुर्शिदा खातून, ठीक है। सूजी बेट्स मस्ट पिक रहेंगे, वर्ल्ड के वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाजों में से एक है, ओपन करेंगे, कंसिस्टेंट स्कोरर है। मुर्शिदा खातून स्टैट्स अच्छा रखते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा स्कोरिंग करके जाती है, बट वही है कि सामने जब मजबूत टीम है तो किसी का भी थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन हो जाता है कमज़ोर टीम वाले में से, बट आप इनसे एक्सपेक्टेशन रख सकते हो क्योंकि रिसेंटली अपनी टीम के लिए अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। फरगाना हक अच्छी हिटर है नो डाउट, बट वही है कि इनकन्सिस्टेंट रहती है एज अ बल्लेबाज, तो भरोसा करने लायक ज़्यादा है नहीं। अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी तो फरगाना हक की जगह हम मैडी ग्रीन को लेंगे एंड एक बॉलर को कम करेंगे, न्यूजीलैंड के बॉलर को। अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूँ कि न्यूजीलैंड की टीम चेस कर रही है तो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि मैडी ग्रीन को ज़्यादा बल्लेबाजी करने का मौका मिले, बट अगर फर्स्ट बल्लेबाजी आएगी तो मैडी ग्रीन को अच्छी हिटिंग के लिए ऊपर प्रमोट किया जा सकता है एंड ये कर भी सकते हैं जैसे लास्ट मैच में इन्होंने किया था। अभी के लिए फरगाना हक को लिया। आप थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो फरगाना हक की जगह डी एक्टर को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि डी एक्टर ने देखो वैसे तो इनके बारे में मुझे ज़्यादा पता नहीं है क्योंकि ज़्यादा खेला नहीं है, इनका ओवरऑल स्टैट्स भी नहीं पता है, लेकिन ओपन कर रही है, अगर ज़्यादा स्कोर कर गई फरगाना हक से तो एक डिफरेंशियल पिक रहेंगी। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। प्लीमर जो है वन डाउन मेंशन जरूर की गई थी, चेजिंग में आप इनको ट्राई कर सकते हो, बट कुछ खास रिकॉर्ड ये भी होल्ड करती नहीं है, तो ज़्यादा अच्छी ऑप्शन ये भी मैं नहीं कहूँगा। ग्रैंड लीग मिनी जील में चेजिंग के समय जी प्लीमर को आप ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन से Sophie Devine, Amelia Kerr must pick, दोनों वर्ल्ड के one of the best allrounder में से एक है। और अमीलिया केर को तो पूरे चार ओवर देखने मिलेंगे, but Sophie Devine over cut कर सकती है, बट एज अ बल्लेबाज ओपन करेंगी और बॉलिंग भी डाल सकती है, कभी कभार दथ में भी आ सकती है। ध्यान देना अमीलिया केर पूरे चार ओवर डालेंगे, विकेट टेकिंग नेचर की बॉलर है, प्लस वन डाउन बल्लेबाजी अच्छी हिटिंग भी कर लेती है, बल्लेबाज में टेक्निकल बल्लेबाज है, ठीक है। तो दोनों मस्ट पिक। उसके बाद रितु मोनी पूरे चार ओवर की गेंदबाजी की थी इन्होंने, बट देखो श्योरिटी नहीं रहेगा कि पूरे चार ओवर की गेंदबाजी करेंगे कि नहीं, मैंने इसलिए नहीं लिया है क्योंकि एज अ पार्ट टाइमर खेलती है। रुमाना अहमद ये अपनी टीम के लिए मेन ऑलराउंडर है, विकेट टेकिंग नेचर का एबिलिटी भी रखती है और एज अ बल्लेबाज अपनी टीम की टॉप परफॉर्मर में से एक है। बट वो ये लास्ट मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस कर नहीं पाई है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इनको बैक नहीं कर सकते, जो भी रिस्क लेना चाहे इनको बैक कर सकते हो, क्वालिटी ऑलराउंडर है। मैंने बैक किया हुआ है, लता मंडल खेल नहीं रही है।
उसके बाद मैंने न्यूजीलैंड के चारों बॉलर लिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से चार ही बॉलर है, चारों को लिया हुआ है, जिसमें से first choice Hayley Jensen, second choice F Jonas, third choice आप जेस केर को रख सकते हो, फोर्थ चॉइस में आप ली ताहुहू को रख सकते हो। लेकिन ऐसा भी आप कर सकते हो, जैसा मैंने बोला, अगर न्यूजीलैंड की टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो आप जो है ली ताहू और जेस केर में से किसी एक को मिस करके आप लोग यहाँ पर फरगाना हक की जगह मैडी ग्रीन को ले सकते हो। एंड then फरगाना हक की जगह पे आप मैडी ग्रीन को लोगे, तो जब आप यहाँ से इन दोनों में से किसी एक को मिस करोगे तो आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे, सलमा खातून और जो है नाहिदा अख्तर, जो कि विकेट टेकिंग ऑप्शन है, पूरे चार ओवर करने के चांसेस रखेंगी। तो इनमें से आप किसी एक को ट्राई कर सकते हो बांग्लादेश बॉलर में से, या फिर अगर आपको इनमें से किसी एक को नहीं लेना, लास्ट मैच में जहानारा आलम ने परफॉर्म किया तो आप इनको ले सकते हो। बट जहानारा आलम का ओवर्स का देखो कभी कंफर्मेशन नहीं रहता है। रिसेंटली इनकी टीम ने इनके बहुत ओवर्स कट किए हैं और उतनी विकेट टेकिंग नेचर की इन्होंने परफॉर्मेंस भी दिखाई नहीं है प्रीवियसली, ठीक है। तो इस वजह से मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा। First option Nahida Akhtar, Salma Salma Khatun second option, third option में ये रखूंगा। अगर आप चाहें लास्ट मैच के बेस पे तो फर्स्ट ऑप्शन में जहानारा आलम को रख सकते हो, किसकी जगह जेस केर और ली ताहू में से अगर आप किसी एक को मिस कर रहे हो तो, ठीक है। बाकी नीचे कोई और उतनी अच्छी ऑप्शन है नहीं। फहीमा खातून ग्रैंड लीग में एक आध टीम में ट्राई कर लेना, मेघला को भी एक आध टीम में ट्राई कर लेना, दोनों डिसेंट बॉलर्स हैं। तो अभी के लिए जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने अमेलिया केर, वाइस कप्तानी सोफी डिवाइन को दिया। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो। और Rumana Ahmed other good option है for captaincy and vice captaincy. GL में आप किसी भी न्यूजीलैंड बॉलर और सलमा खातून, नाहिदा अख्तर को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रख सकते हो, खास करके फर्स्ट बॉलिंग में। बाकी ट्रम्प पिक के तौर पे फरगाना हक, नाहिदा अख्तर, जेस केर और एक्स्ट्रा बॉलर फ्रॉम न्यूजीलैंड जो भी खेले, जैसे मैंने आपको जेस केर का नाम बताया था जो लास्ट मैच में विकेट लिस्ट गई थी, तो उनको ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा इसमें कुछ भी चेंज होगा इस टीम में तो आपको मैंने टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर देना है, जो बिल्कुल फ्री में। तो अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए बिल्कुल फ्री में, ठीक है। और बाकी जो आपको चेंजेस बताएं उसके अकॉर्डिंग तो टीम में चेंजेस होंगे ही होंगे। इस टीम इस वीडियो में आपको कुछ भी सीखने मिला हो, कुछ भी समझ में आया हो तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।